नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार सिंग एडवांट एक्सल ट्रेडिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब विडियो ट्रिक्टोरियल में आज जहां आप सीख्ट है कंप्लीट एडवांट सेक्सर आज हम आपके साथ पावर पिरी के बारे में दिस्कूस करेंगे और दिस्कूस करेंगे हम फ्लाइक रते बारे में तो हमारे एक कि ट्रूडेंट है मिस्टर अक्रंट ऑप्ल्व चाहते हैं कि उनके पास एक डीटा लिस्ट है और नेपास डॉपड़न लिस्ट बने जिसके वह क्लिक करे तो देटा उसी का सो हो उसके 2 तरीके हैं एक तो तरीका इसका चलाओ कि आप देटा को पहले convert कर दे किसमें टेवल के अंदर इसके बार इसके उपर आप slicer का इस्तमाल करें और जैसे कि मुझे मन्त बाइच चाहिए या department बाइच चाहिए मैंने क्लिक किया, ओके किया, और यहां पर मैं इसको रख दिया, अब मैं जिस दिप्लिक करूँगा, मुझे उसी दिप्लिक का डेटा यहां पर शो हो यह क्या कर रहा है, फिल्टर को अप्लाई कर रहा है लेकिन हो सकता है कि एक चीजे पसंद मनाएं तो दूसरा तरीका है हमारा हो है Power QD. तो चलिए हम Power QD के बारे में डिसकर्स करते हैं. मुझे देटा इंपोर्ट करना है, बट इंपोर्ट करना है कंडीशन्स में. तो हम डेटा में रुबार में जाएंगे और उसके बाद हम यहां Get Data पे खिलिक करेंगे. From File, हमें From File से नहीं लेना है, हम यहां Other Sources भी आते हैं और जाते हैं किस पे? Microsoft QEORY पे. Microsoft QEORY पे, जहां में Security QEORY लाइट कर सकें, यहां हमने Data Base को Select किया and OK किया. उसके बाद Data हमारा जिस Location पे है, उस Location में यह Data जो आपका है उसको Select करें and OK. अब यहां पर फॉर्स टाइम करेंगे तो हो सकता है कि आपके पास Table List ना आए, तो आपको यहां पर System Table पर क्लिक करना होगा. यहां पर देटा को Select कीजिए और Add करेंगे. तो Next, मुझे Condition किसमे लगाना है तो मुझे Month पे Condition लगाना है. तो हम यहां पर एक Particular Month को Select करेंगे, Next and Next and Finish करेंगे. और फिर इसको Table Format में हमाँ डेटा आए, लेकि हाँ अगरस्ट का है, लेकि मैंने क्या किया कि M column पे, माल लिजिए M column पे हमने एक Data Validation का लगाया इसमें और इसमें List लगा दिया अपने Month की यहां पे Gen, Jan, Jan, Feb, March, April, May, June, July, August and September, October, November and December. हमने कर दिया and okay कर दिया. और यहां पे क्लिक करके इसकी पोपर्टी इस पर आई है, जा डबल क्लिक कर दिजे इस पर और इसकी डेशिडेशन पर जाईए तो यहां आपको क्यूरी क्मांड दिखेगा. नीचे आईए तो यहां पे वियर कंडीशन अगर आपको है तो यहां पे हमने इस अगास्त और इसकी सांग सिंगल कोड लगा ता उसको भी दिलीट कर दिया और फिर इसके ऊपर हमने कोश्चन मार्क लगा है. तो यहां पे यूज वैलो रेफ्रेंश, फीटर रेफ्रेंश, एस रेफ्रेंश, आटमाटिक बेंदर चेंग दिलीए और इसके अंदर हमने अपना लोकेशन को ले लिया और ओके किया अब देखेगा. अब मैं इसको हटा देता हूँ. अब जैसे मैं अपना डेटा में फै इसलिए आपको पूरा डेटा दिखेगा नहीं, आपको फिल्टर नहीं लगा हूँ है और डेटा यहां पे फिल्टर ही इंपोर्ट हो रहा है. पूरा डेटा इंपोर्ट ही नहीं हो रहा है, तो फिल्टर करके ही इंपोर्ट करना है. तो दो अप्सिंस थे हैं, अब आपको जो यूज करना कर लीजिए आप लोग के पास भी कोई डाउट्स है तो मुझे आप वाट्स आप या मेल कर सकते हैं मैं टाइम जिगा लगा इस पर हम आपको वीडियो बना देंगे और आप हमारे साथ online live classes देना चाहते हैं या फिर हमारे pain drive देना चाहते हैं तो आप मुझे संपर्ख कर सकते हैं या पिडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीदेगा अभी तक आप ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तकि मैं जब भी आपको वीडियो अप्लोड करूँ आपको यहां पे मिलता रहा है तो बागी वीडियो के लिए आप ाइपीटी इंडिया.com पे जाके रेख सकते हैं या भी यूटूब पे आए और आइपीटी इंडिया को सब्सक्राइब में 2500 वीडियो मिल रहेंगे रहे हुआ एपको सब्सक्राइब में नाइटीबुन भा स्वेडियों से कि लूटूड करे में।